दोस्तों क्या आप जानना चाहते हैं जब लिक्विड नाइट्रोजन और चिप्स का बैग मिलते हैं तो क्या होता है तो तैयार हो जाएए एक धमाके के लिए सबसे पहले लिक्विड नाइट्रोजन बहुत ठंडी होती है लगभग 10960UC जब हम इसे चिप्स के बैग पर डालते हैं तो कुछ पागल सा होता है लिक्विड नाइट्रोजन तेजी से भाब बन जाती है जिससे सील बंद बैग के अंदर बहुत दबाव बनता है और धमाका बैग एक छोटे पटाखे की तरह फट जाता है लेकिन ऐसा क्यों होता है यह सब गैस के तेजी से फैलने के बारे में है जैसे ही लिक्विड नाइट्रोजन गैस में बदल जाती है उसे ज्यादा जगह चाहिए होती है जिससे दबाव तब तक बढ़ता है जब तक बैग उसे और सहन नहीं कर पाता विज्ञान बहुत मज़ेदार हो सकता है है ना तो अगली बार जब आप चिप्स खा रहे हो तो याद रखें वे सिर्फ स्वादिष्ट नहीं है बलकि एक मज़ेदार विज्ञान प्रयोग भी है जो होने का इंतजार कर रहे है जिग्यासू बने रहे और प्रयोग करते रहे